Good morning to all of you dear viewers. Welcome to Gyan ke Moti. Dear friends, national award भारतीय सरकार द्वारा दिए जाते हैं। यह एक बहुत बड़ा सम्मान है जो देश विदेश के लोगों को उनके अच्छे कामों के लिए दिया जाता है। भारत विविध संस्कृतियों और कलाओं से परिपूर्ण देश है। यहाँ लगभग विश्व की सभी प्रतिभाएं पाई जाती हैं। अतः उनके प्रोत्साहन के लिए कई तरह के विविध सम्मानों और पुरस्कारों का आविर्भाव हुआ है। खेल से लेकर सिनेमा तक और साहित्य से लेकर विज्ञान तक विभिन्न स्तर पर विभिन्न पुरस्कारों को रखा गया है। सन 1950 में दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक संविधान आया, जिसके बाद से ये अवार्ड दिए जाने लगे। वैसे तो लोग अच्छा काम करते हैं, वे किसी सम्मान या उपहार के लिए ये कार्य नहीं करते हैं, लेकिन उन्हें सम्मान देकर उनके प्रति देश अपनी कृतज्ञता दर्शाता है। साथ ही उनसे प्रेरित होकर देश के अन्य लोग प्रेरणा प्राप्त करते हैं। दुनिया के हर देश के संविधान में ऐसे अवार्ड्स का उल्लेख होता है। हर देश अपने हिसाब से ये अवार्ड मानव जाति को देता है ताकि वे उनके कार्य को सम्मान दे सकें। हमारे भारत देश में सम्मान वापस लेने का भी अधिकार है। इसका मतलब ये है कि अगर किसी इंसान को नेशनल अवार्ड से नवाजा जाता है, लेकिन अगर बाद में वो किसी भी तरह अपराधी पाया जाता है तो उससे वो सम्मान वापस भी लिया जा सकता है। अगर किसी इंसान को ये सम्मान नहीं चाहिए तो वो सामने आकर उसे वापस भी कर सकता है। डियर फ्रेंड्स, भारतीय सम्मान भारत सरकार द्वारा दिया जाता है। इसे मुख्य रूप से पांच भागों में रखा गया है। पहला, नागरिक पुरस्कार, दूसरा, नेतृत्व पुरस्कार, तीसरा है विशेष पुरस्कार, चौथा है साहित्य और फिल्म के क्षेत्र में पुरस्कार और पांचवा है देशभक्ति पुरस्कार। आइए अब हम एक एक करके इन पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले नागरिक पुरस्कार, जिसके अंतर्गत भारत रत्न, जो कि सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कहलाता है। डियर फ्रेंड्स, मैंने भारत रत्न पर एक विशेष वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप उसे देख लीजिएगा। नागरिक पुरस्कार के अंतर्गत दूसरा पुरस्कार है पद्म भूषण। पद्म भूषण पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। पद्म भूषण ऐसे लोगों को दिया जाता है जिन्होंने किसी क्षेत्र में कुछ विशेष कार्य किया हो और प्रसिद्धि हासिल की हो।
कला, विज्ञान, साहित्य, खेल, शिक्षा, सामाजिक कार्य, दवाई, इंजीनियरिंग, सिविल सर्विसेज और इंडस्ट्री आदि। इनमें से किसी भी क्षेत्र में किसी भी इंसान ने कोई विशेष उपलब्धि प्राप्त की हो तो वो इस पुरस्कार के लिए योग्य माना जाता है। पद्म पुरस्कार किसी को मरणोपरांत नहीं दिया जाता है, लेकिन अगर कोई अति योग्य व्यक्ति है और उसकी मौत के एक साल के अंदर गणतंत्र दिवस आता है तो सरकार के पास उसे मरणोपरांत पुरस्कार देने का विशेष अधिकार होता है। डियर व्यूअर्स, नागरिक पुरस्कार के अंतर्गत तीसरा पुरस्कार है पद्म विभूषण। यह पुरस्कार उन विशेष लोगों को दिया जाता है जिन्होंने किसी क्षेत्र में विशिष्ट कार्य कर प्रसिद्धि पाई हो। अगर कोई व्यक्ति सरकारी नौकरी में है और अपने कार्य से प्रसिद्धि प्राप्त की हो तो उसे भी इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। नागरिक पुरस्कार के अंतर्गत चौथा पुरस्कार है पद्मश्री। यह पुरस्कार बाकी बताए गए पुरस्कारों से निचले स्तर का है। इसमें किसी क्षेत्र में उपलब्धि के लिए ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। कोई भी व्यक्ति जो कुछ भी काम करता हो, इस पुरस्कार हेतु अपने आप को रजिस्टर कर सकता है। अगर किसी व्यक्ति को कोई पद्म पुरस्कार मिला है तो अगले स्तर का पद्म पुरस्कार उसे कम से कम पाँच साल के बाद मिल सकता है। लेकिन यदि कोई अति योग्य व्यक्ति है तो पुरस्कार समिति द्वारा उसे रियायत दी जाती है। योग्य व्यक्तियों के नाम भारत सरकार हर साल राज्य सरकार मंत्रियों से मांगती है, जो एक अक्टूबर तक आ जाते हैं। पुरस्कार समिति और देश के प्रधानमंत्री साथ मिलकर पुरस्कार देने वालों की सूची तैयार करती है। फिर ये सूची राष्ट्रपति के पास जाती है, जिस पर वो हस्ताक्षर करते हैं। एक साल में 120 से अधिक पुरस्कार नहीं दिए जा सकते हैं। पुरस्कार विजेता के नाम भारत के राजपत्र में प्रकाशित किए जाते हैं। राष्ट्रपति किसी भी व्यक्ति का नाम किसी भी वक्त रद्द कर सकते हैं। पुरस्कार 26 जनवरी को राष्ट्रपति द्वारा घोषित किए जाते हैं। पुरस्कार समारोह राष्ट्रपति भवन में मार्च या अप्रैल में आयोजित होता है, जहां राष्ट्रपति खुद सभी को पुरस्कार से सम्मानित करते हैं। पुरस्कार के तौर पर एक मेडल और सम्मान पत्र होता है, जिस पर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होते हैं। आइए अब हम चर्चा करते हैं नेतृत्व पुरस्कार, गांधी शांति पुरस्कार।
भारत सरकार ने महात्मा गांधी के सम्मान में उन्नीस सौ पचानवे में अंतर्राष्ट्रीय गांधी शांति पुरस्कार गांधी जी की 125वीं जन्म दिवस के दिन आरंभ किया था। ये पुरस्कार हर साल ऐसे इंसान और संस्था को दिया जाता है जो समाज, राजनीति और अर्थव्यवस्था के लिए अहिंसा के साथ काम करता है और गांधी जी के दिखाए रास्ते पर चलता है। इस पुरस्कार के तौर पर 10 लाख रुपए जो किसी भी देश की मुद्रा में परिवर्तित हो जाती है, एक मेडल और सम्मान पत्र दिया जाता है। इस पुरस्कार के लिए लोगों का चयन भारत का प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, भारत का न्यायाधीश एवं दो उत्कृष्ट लोग मिलकर करते हैं। इस पुरस्कार के लिए पूरे विश्व से कोई भी अपना नाम दे सकता है। ये पुरस्कार आज तक कुल 12 लोगों को दिया गया है। आइए अब हम चर्चा करते हैं विशेष पुरस्कार के विषय में, जो कि है राष्ट्रीय खेल पुरस्कार, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार और ध्यानचंद पुरस्कार। डियर फ्रेंड्स, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार खेल के क्षेत्र में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है, जिसे उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में प्रारंभ किया गया था। इसके तहत साढ़े सात लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। यह पुरस्कार सर्वप्रथम विश्वनाथन आनंद को दिया गया। अर्जुन पुरस्कार 1961 में प्रारंभ किए गए इस पुरस्कार में पाँच लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पिछले चार वर्षों तथा जिस वर्ष पुरस्कार की सिफारिश की गई उस वर्ष तक जिस खिलाड़ी द्वारा अच्छे प्रदर्शन के साथ-साथ नेतृत्व तथा अनुशासन का भाव प्रदर्शित किया गया हो, उसे यह पुरस्कार प्रदान किए जा सकते हैं। प्रत्येक वर्ष अधिकतम पंद्रह अर्जुन पुरस्कार प्रदान किए जा सकते हैं। द्रोणाचार्य पुरस्कार सन 1985 में गठित द्रोणाचार्य पुरस्कार उन विख्यात प्रशिक्षकों यानी कोच को प्रदान किया जाता है जिन्होंने खिलाड़ियों तथा टीमों को प्रशिक्षित कर अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने योग्य बनाया। इसके तहत पाँच लाख रुपए नगद तथा गुरु द्रोणाचार्य की प्रतिमा प्रदान की जाती है। एक वर्ष में अधिकतम पाँच पुरस्कार प्रदान किए जा सकते हैं। खेलों से संबंधित पुरस्कारों के अंतर्गत सबसे अंत में आता है ध्यानचंद पुरस्कार।
इस पुरस्कार की शुरुआत 2002 में की गई, जिसके तहत 5 लाख रुपए नकद दिए जाते हैं। यह पुरस्कार उन खिलाड़ियों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने अपने खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है तथा सक्रिय खेल जीवन से संन्यास लेने के बावजूद खेल की उन्नति हेतु प्रयासरत हैं। प्रत्येक वर्ष अधिकतम तीन खिलाड़ियों को ही इस पुरस्कार से सम्मानित किया जा सकता है। डियर फ्रेंड्स, विशेष पुरस्कारों के अंतर्गत अगला पुरस्कार है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, जिसे हम नेशनल फिल्म अवार्ड्स भी कहते हैं। राष्ट्रीय फिल्म सम्मान समारोह भारत में आयोजित होने वाले बड़े सम्मान समारोह में एक है। इस सम्मान की स्थापना सर्वप्रथम सन उन्नीस सौ चौवन में हुई। इस आयोजन के साथ देश में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह का भी आयोजन होता है। प्रतिवर्ष भारत सरकार द्वारा एक पैनल का गठन होता है जो विजेताओं का चयन करती है। इस समारोह का आयोजन देश की राजधानी नई दिल्ली में होता है, जहां पर देश के तत्कालिक राष्ट्रपति विजेताओं को ये सम्मान प्रदान करते हैं। Feature film, non feature film, सर्वश्रेष्ठ सिनेमा लेखन, अभिनय आदि क्षेत्रों में सम्मान दिया जाता है। सभी सम्मान प्राप्त विजेताओं को मेडल, कैश प्राइज और प्रशस्ति पत्र दिए जाते हैं। Feature film, non feature film और सर्वश्रेष्ठ सिनेमा के लिए लेखन वर्गों में प्रत्येक वर्ग को स्वर्ण कमल और रजत कमल दिए जाते हैं। इसके अतिरिक्त best screenplay, best cinematography, best short film, best investigating film, best animation film आदि के लिए रजत कमल सम्मान में दिए जाते हैं। विशेष पुरस्कारों में अगला पुरस्कार है राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार और पुलिस पुरस्कार। डियर फ्रेंड्स, किसी खास फिल्म जो ज्ञान, शिक्षा सभी के लिहाज से सर्वश्रेष्ठ रही हो, उसे इस सम्मान से नवाजा जाता है। वीरता का पुरस्कार किसी भी आम आदमी को मिल सकता है जिसने कोई साहसी कार्य कर सबको अचंभित कर दिया हो, और इसी प्रकार पुलिस पुरस्कार भी दिया जाता है। डियर फ्रेंड्स, चौथा पुरस्कार है साहित्य और फिल्म के क्षेत्र के पुरस्कार, जिसके अंतर्गत आते हैं भारतीय ज्ञानपीठ सम्मान, मूर्ति देवी सम्मान, अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म एकेडमी सम्मान, आईफा, दादा साहेब फाल्के अवार्ड, नवलेखन सम्मान, साहित्य एकेडमी सम्मान और सरस्वती सम्मान।
सबसे पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार। डियर व्यूवर्स, ज्ञानपीठ भारत का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान है। भारतीय ज्ञानपीठ ट्रस्ट की स्थापना सन 1961 में साहू शांति प्रसाद जैन परिवार द्वारा हुई थी। यह पुरस्कार देश के किसी भी ऐसे लेखक को मिल सकता है जो देश के 22 औपचारिक भाषाओं में से किसी भी भाषा में लिखता हो। साल 1982 से पहले ये सम्मान लेखक की किसी किताब को आधार बनाकर दिया जाता था, किंतु इसी साल के बाद इस सम्मान के मापदंड बदल दिए गए हैं और यह निर्णय लिया गया कि देश के सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान होने की वजह से इसे किसी लेखक के जीवन भर के साहित्यिक योगदान को देखते हुए दिया जाएगा। सम्मानित व्यक्ति को सम्मान के तौर पर 11 लाख रुपए तथा स्मृति चिन्ह के तौर पर मां सरस्वती जी की प्रतिकृति दी जाती है। बंगाली महिला उपन्यासकार आशा पूर्णा देवी पहली साहित्यकार थीं, जिन्हें सन 1976 में ये सम्मान उनके उपन्यास प्रथम प्रतिश्रुति के लिए दिया गया, जिसे उन्होंने सन 1965 में लिखा था। अगला पुरस्कार है मूर्ति देवी सम्मान। यह भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा दिया जाने वाला साहित्यिक सम्मान है। स्वर्गीय शांति प्रसाद जैन की माता का नाम था मूर्ति देवी। उनकी स्मृति में ये सम्मान उन जीवित साहित्यकारों को दिया जाता है जो साहित्य के क्षेत्र में मानव मूल्यों के और भारतीय धरोहर के दर्शन के तहत उत्कृष्ट काम कर रहे होते हैं। पुरस्कार पाने वाले को 2 लाख रुपए, एक प्रशस्ति पत्र और एक स्मृति चिन्ह तथा वाग्देवी की प्रतिमा दी जाती है। अगला है आईफा अवार्ड। आईफा भारतीय सिनेमा क्षेत्र में दिया जाने वाला सम्मान है। सर्वप्रथम आईफा पुरस्कार का आयोजन साल 2000 में हुआ था। ये आयोजन लंदन के मिलेनियम डोम में किया गया था। इस वर्ष के बाद प्रतिवर्ष इस सम्मान का आयोजन विश्व के विभिन्न स्थानों में होता रहा है। विश्व स्तरीय आयोजन का एक मकसद बॉलीवुड का विश्व भर में प्रचार करना है। आईफा के ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन हैं। आईफा में फिल्मों में होने वाले विभिन्न कार्यों को देखते हुए ये सम्मान दिया जाता है, जैसे cinematography, editing, screen play, music, निर्देशन, अभिनय आदि विभिन्न कार्यों के लिए चयनित साल के सर्वश्रेष्ठ कार्यों को सम्मान दिया जाता है। अगला अवार्ड है दादा साहेब फाल्के अवार्ड। यह सम्मान किसी फिल्म कलाकार को भारतीय सिनेमा में जीवन भर के योगदान के लिए दिया जाता है।
दादा साहेब फाल्के को भारतीय सिनेमा का जनक माना जाता है। यह सम्मान भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय फिल्म सम्मान समारोह में डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल्स की ओर से दिया जाता है। दादा साहेब ने भारत की पहली फुल लेंथ फिल्म बनाई थी, जिसका नाम राजा हरिश्चंद्र था। पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सन उन्नीस सौ उनहत्तर में देविका रानी रोरिक को प्रदान किया गया था। पुरस्कार के तहत एक सोने का कमल, एक प्रशस्ति पत्र, दस लाख रुपए, उद्यरण और एक शॉल दी जाती है। अगला अवार्ड है नवलेखन सम्मान। यह देश के युवा लेखकों को प्रोत्साहित करने के लिए भारतीय ज्ञानपीठ की तरफ से दिया जाता है। इस सम्मान में सम्मान प्राप्तकर्ता को मां सरस्वती की मूर्ति स्मृति चिन्ह के तौर पर तथा कैश संस्था की तरफ से कैश प्राइज भी दिए जाते हैं। अगला सम्मान है साहित्य अकेडमी सम्मान। इसकी स्थापना साल उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार के द्वारा हुई थी। साहित्य अकेडमी सम्मान देश के साहित्यकारों के लिए है, जिसमें साहित्यकारों को उनकी कृतियों पर सम्मान दिया जाता है। रचनाकार अपनी कृतियां भेजते हैं और एकेडमी द्वारा उनका चयन होने पर रचनाकार को पुरस्कार दिया जाता है। पुरस्कार के तौर पर सरकार एकेडमी की तरफ से एक लाख रुपए की पुरस्कार राशि, स्मृति चिन्ह और प्रशस्ति पत्र देती है। यह सम्मान देश के 22 औपचारिक भाषाओं में से किसी एक भाषा में किए गए रचनाओं के संकलन पर मिलता है। अगला सम्मान है सरस्वती सम्मान। अन्य सम्मानों की तरह सरस्वती सम्मान भी एक वार्षिक सम्मान है जो भारतीय लेखकों को उनके गद्य अथवा पद्य विधा में किए गए कार्यों को देखकर दिया जाता है। देश की 22 औपचारिक भाषाओं में से किसी भी एक भाषा में काम करने वाले लेखक को ये सम्मान प्राप्त हो सकता है। इस सम्मान का नाम विद्या की देवी मां सरस्वती के नाम पर रखा गया है। सरस्वती सम्मान की स्थापना के के बिरला ग्रुप ने साल उन्नीस सौ इक्यानवे में की थी। सम्मान के तहत विजेता साहित्यकार को 15 लाख रुपए की कैश प्राइज, स्मृति चिन्ह और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। डियर फ्रेंड्स, अगला और अंतिम पुरस्कार है देशभक्ति पुरस्कार, जिसके अंतर्गत युद्धकालीन शौर्य वीरता पुरस्कार और शांतिपूर्ण वीरता पुरस्कार दिया जाता है। युद्धकालीन शौर्य वीरता पुरस्कार के अंतर्गत आते हैं तीन पुरस्कार, जिसमें सबसे पहले है परमवीर चक्र, दूसरा है महावीर चक्र और तीसरा है वीर चक्र।
परमवीर चक्र, यह वीरता के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। यह पदक कांस्य का होता है, जिस पर एक ओर इंद्रवज्र तथा दूसरी ओर हिंदी व अंग्रेजी में परमवीर चक्र लिखा होता है। इसे सैनिकों द्वारा अपनी कमीज के बाईं ओर बैंगनी रंग के रिबन के साथ लगाया जाता है। आर्मी अफसरों को वीरता के लिए मिलने वाला ये सबसे बड़ा सम्मान है, जो व्यक्ति वीरता की अनूठी मिसाल बनाता है और दुश्मनों के सामने अपने जीवन तक गंवाने को तैयार हो जाएं, ऐसे लोगों को ये सम्मान दिया जाता है। अगला है महावीर चक्र। यह दूसरा सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार है, जो जल, थल एवं वायु के दुश्मनों के सामने उत्कृष्ट कार्य करने के लिए प्रदान किया जाता है। यह चांदी का बना होता है, जिसका आकार गोल होता है। इसके एक ओर पांच कोण वाले सितारे के बीच में राष्ट्र चिन्ह अंकित होता है तथा दूसरी ओर कमल तथा हिंदी व अंग्रेजी में महावीर चक्र लिखा होता है। इस पदक को सफेद केसरी पट्टी के साथ पहना जाता है। यह दूसरे स्थान का वीरता पुरस्कार है, जो वीरता के लिए आर्मी जवान को दिया जाता है। और अगला है वीर चक्र। यह तीसरा सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार है। यह चांदी का बना होता है, जिसके एक ओर पांच कोण वाला सितारा तथा अशोक चक्र और दूसरी ओर दो कमल अंकित होते हैं। इस पदक को नीली केसरी पट्टी के साथ पहना जाता है। ये पुरस्कार लड़ाई के दौरान वीरता के लिए दिया जाता है। बढ़ते हैं अपने अगले और अंतिम पड़ाव की ओर, शांतिपूर्ण वीरता पुरस्कार, जिसके अंतर्गत अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र आते हैं। सबसे पहले अशोक चक्र। यह शांति काल का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है, जो जल, थल एवं वायुसेना में साहस, पराक्रम या आत्म बलिदान का अत्यंत सराहनीय कार्य करने के लिए प्रदान किया जाता है। अगला है कीर्ति चक्र। कीर्ति चक्र भारत की शांति के समय वीरता का पदक है। यह सम्मान सैनिकों और असैनिकों को असाधारण वीरता या बलिदान के लिए दिया जाता है। यह मरणोपरांत भी दिया जा सकता है। यदि वरीयता में देखा जाए तो यह महावीर चक्र के बाद आता है। अगला और अंतिम है शौर्य चक्र। शांति काल में दिया जाने वाला भारत का तीसरा सबसे बड़ा वीरता पदक शौर्य चक्र। पिछले साल जम्मू और कश्मीर में आतंकवाद विरोधी अभियानों में बहादुरी का प्रदर्शन करने के लिए सेना के छह जवानों को शौर्य चक्र दिया गया था।
डियर स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ आज के वीडियो में आपको महत्वपूर्ण जानकारी मिली होगी और आपको ये वीडियो पसंद भी आया होगा। अगर सचमुच पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिए ताकि अन्य लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। खूब पढ़ें, खूब बढ़ें। आप सभी की मंगल कामना के साथ मैं शालिनी विदा लेती हूँ। Thank you.